M H three seven zero साल दो हज़ार चौदह की वो मिस्ट्री जिसके बारे में आज तक कुछ भी पता नहीं चल सका। साल दो हज़ार चौदह में मलेशिया एयरलाइंस का एक विमान दो सौ उनतालीस लोगों के साथ आसमान से ही अचानक गायब हो गया था। इस रहस्यमय घटना को कई साल हो गए, लेकिन इसका सुराग आज तक किसी को भी नहीं मिला है। आठ मार्च दो हज़ार चौदह के दिन मलेशिया एयरलाइंस के विमान M H three seven zero ने राजधानी कुआलालंपुर से उड़ान भरी। उसे उसी दिन चीन की राजधानी बीजिंग पहुंचना था, लेकिन विमान के उड़ाने के कुछ ही समय बाद उसका संपर्क रडार सेंटर से टूट गया। पहले यह अंदाजा लगाया गया कि शायद विमान को आतंकियों ने हाईजैक कर लिया है, लेकिन फिर बाद में इस तरह के कोई संकेत नहीं मिले। इसके बाद फिर यह माना गया कि शायद विमान कहीं दुर्घटनाग्रस्त हो गया होगा। इसको लेकर फिर तलाशी अभियान शुरू हुआ। कई महीनों तक और कई देशों में विमान की खोजबीन चलती रही, लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। किसी विमान को खोजने का यह इतिहास में अब तक का सबसे लंबा अभियान था और इसमें करोड़ों रुपए खर्च हुए थे। इसके बाद विमान के गायब होने को लेकर कई तरह की बातें हुईं, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला। आखिरी बार विमान को हिंद महासागर के ऊपर उड़ान भरते पाया गया था, लेकिन उसके बाद वो अचानक ही रडार की पकड़ से बाहर हो गया था। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री टोनी एबॉट ने यह दावा करते हुए सबको चौंका दिया था कि मलेशिया के उच्च अधिकारियों का मानना है कि M H three seven zero flight को उसके कप्तान ने ही जानबूझकर समुद्र में डुबा दिया था। लेकिन सच्चाई क्या थी, वो आज भी एक मिस्ट्री है।
क्या आपको पता है कि हमारा सूर्य हमारी पृथ्वी से कितना विशाल है? आइए हम आपको दिखाते हैं। पृथ्वी मात्र एक चावल के दाने के बराबर है, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। हमारे इस विशाल ब्रह्मांड में सूर्य से भी बड़े तारे मौजूद हैं। आइए आपको दिखाते हैं। ये है हमारा सूर्य, यूआई स्कूटी, लेकिन अब इनसे भी विशाल तारा स्टीफनसन दो सौ अठारह है, जो कि काफी बड़ा है। तो अगर आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो जरूर करें। इन्हें अच्छे से समझिए। मान लीजिए अगर आप पैंसठ मिलियन प्रकाश वर्ष दूर किसी अन्य ग्रह पर से किसी उन्नत दूरबीन द्वारा अगर आप पृथ्वी को देखने का प्रयास करते हैं तो आपको पृथ्वी पर चलते हुए डायनासोर दिखाई देंगे। यही हमारे लिए पृथ्वी पर भी लागू होता है। जब हम रात में आकाश को देखते हैं तो वास्तव में हम सितारों और आकाश गंगाओं को वैसे ही देख रहे होते हैं जैसे वे अतीत में थे। इसका कारण यह है कि किसी तारे को देखने के वक्त उसके प्रकाश को हमारी आंखों तक पहुंचने के लिए बहुत लंबा सफर तय करना पड़ता है। इसलिए हम जिस तारे को देखते हैं वो कई साल पुराना होता है। उदाहरण के लिए सूर्य को लीजिए। सूर्य के रोशनी को पृथ्वी तक आने में आठ मिनट का समय लगता है, इसलिए हम जो सूर्य की रोशनी देखते हैं वह आठ मिनट पहले की होती है।
जैसे आप लोग हबल टेलीस्कोप द्वारा लिया गया ब्रह्मांड के जिस आश्चर्यजनक छवियों को देखते हैं वो लगभग तेरह बिलियन साल पुराना होता है। और आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो जरूर करें। उनतीस जून साल दो हज़ार बाईस दुनिया के इतिहास में सबसे छोटा दिन था। इस दिन earth ने अपनी रोटेशन सबसे कम समय में पूरी की। वैसे तो earth अपनी एक रोटेशन चौबीस घंटे में पूरी करती है, लेकिन इस दिन टाइम चौबीस घंटे में से एक पॉइंट पाँच मिलीसेकंड कम था। और यह बात वैज्ञानिकों ने भी नोटिस की है कि पिछले कुछ समय से धरती की रोटेशन तेज होती जा रही है, लेकिन इसके पीछे क्या कारण है किसी को नहीं पता। लेकिन एक साइंटिफिक थ्योरी है जिसका नाम है climate change. जैसे जैसे नॉर्थ और साउथ पोल से बर्फ पिघलने लग रही है तो उसका वजन कम हो रहा है, मतलब कि इसका मास सेंटर के ज्यादा करीब आ रहा है। और सिंपल फिजिक्स की प्रिंसिपल है, ऐसा होने पर रोटेशन स्पीड बढ़ेगी। चाहे तो आप इसे टेस्ट करके भी देख सकते हैं। जब आप एक पैर पर गोल गोल घूमेंगे और हाथ बाहर रखेंगे तो आपकी घूमने की स्पीड धीरे होगी, लेकिन हाथ अंदर ले आएंगे तो आप ज्यादा तेजी से घूम पाएंगे। विज्ञान से जुड़ी बातें जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए। साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा सहारा का वो रेगिस्तान ही है जिसकी वजह से अमेज़न रेनफॉरेस्ट कायम है। अगर हम पूरे सहारा डेजर्ट को सोलर पैनल से ढक दें तो ये दो पॉइंट पाँच मिलियन टेरावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकता है, जो करीब इतनी इलेक्ट्रिसिटी है जो हमारे जैसे छियानवे प्लैनेट्स की इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन को पूरा कर सके। लेकिन अगर ऐसा होगा तो सहारा ठंडा हो जाएगा और दुनिया का क्लाइमेट साइकिल बदल सकता है। इसकी वजह से सहारा में बारिशों का सिलसिला बहुत बढ़ सकता है और वही इसका विपरीत अमेज़न रेनफॉरेस्ट में बारिशों की कमी हो सकती है और धीरे धीरे अमेज़न रेगिस्तान में बदल सकता है। नासा के सैटेलाइट के हिसाब से हर साल सहारा से एक सौ बयासी टन रेत उड़कर अमेज़न तक आती है। इस रेत में फास्फोरस ज्यादा होने की वजह से ये अमेज़न की प्लांटेशन के लिए बहुत फायदेमंद रहती है। ऐसे ही वीडियो के लिए साइंसपीडिया को फॉलो करें। क्या आपको पता है इस ब्रह्मांड में एक ऐसा भी planet है जहां आप दो हज़ार साल तक जीवित रह सकते हैं? दरअसल इसी साल फरवरी के महीने में वैज्ञानिकों ने धरती से इकतीस लाइट ईयर्स दूर एक ग्रह का खोज किया है जो आकार में पृथ्वी से दो गुना बड़ा है। इस ग्रह का नाम वुल्फ टेन सिक्सटी नाइन बी है, जो एक लाल बौने तारे की परिक्रमा करता है जो कि हमारे सूर्य से तीन गुना छोटा और ठंडा है। और ये ग्रह अपने तारे से हैबिटेबल जोन में है, जहां पृथ्वी की तरह पानी और थिक एटमॉस्फेयर मौजूद हो सकता है। और कुछ वैज्ञानिकों का ये भी मानना है कि यहाँ पहले से ही कोई जीव मौजूद है और ये ग्रह अपने तारे का चक्कर पंद्रह दशमलव छह दिनों में ही पूरा कर लेता है। मतलब इस ग्रह पर एक साल केवल पंद्रह दशमलव छह दिनों का ही होता है। इसलिए अगर कोई इंसान पृथ्वी पर अस्सी से पिचासी साल तक जीवित रहता है तो इस ग्रह के लिए दो हज़ार साल के बराबर होगा। अगर आप इन सब चीजों में दिलचस्पी रखते हैं तो हमें फॉलो करें। ये है पचपन कैंकरी ई या कहे the diamond planet. इस planet को साल दो हज़ार चार में डिस्कवर किया गया था और यह एक ऐसा ग्रह है जो कि हीरे से बना है।
और ये हमारी धरती से तीन गुना ज्यादा है। जैसा कि हम जानते हैं डायमंड कार्बन से बनता है, तो उसी तरह इस ग्रह का ज्यादातर हिस्सा कार्बन से बना है। इस ग्रह के कोर में मौजूद कार्बन के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ने की वजह से कार्बन डायमंड में कन्वर्ट हो गया और डायमंड से भरा होने के कारण पैसों के मामले में इस ग्रह की कीमत सत्ताईस नॉन मिलियन डॉलर्स के बराबर है। आइडिया के तौर पर एक नॉन मिलियन मतलब एक के पीछे तीस जीरो, मगर ये planet हमारी धरती से चालीस प्रकाश वर्ष दूर है और इस दूरी को तय करने के लिए किसी एडवांस स्पेसक्राफ्ट को भी लगभग सात लाख वर्ष लगेंगे। और आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो जरूर करें। मान लीजिए यदि आप पैंसठ मिलियन प्रकाश वर्ष दूर किसी अन्य ग्रह पर से किसी उन्नत दूरबीन द्वारा पृथ्वी को देखने का प्रयास करते हैं तो आपको पृथ्वी पर घूमते हुए डायनासोर दिखाई देंगे। यह हमारे लिए पृथ्वी पे भी लागू होता है। जब हम रात के आकाश को देखते हैं तो हम वास्तव में सितारों और आकाशगंगाओं को वैसे ही देख रहे होते हैं जैसे वे अतीत में थे। इसका कारण यह है कि किसी तारे को देखने के वक्त उसके प्रकाश को हमारी आंखों तक पहुंचने के लिए बहुत लंबा सफर तय करना पड़ता है। इसलिए हम उस तारे को जो देखते हैं वह प्रकाश के यात्रा शुरू करने से पहले का होता है। उदाहरण के लिए सूर्य को लीजिए। सूर्य की रोशनी को पृथ्वी पर आने में आठ मिनट का समय लगता है, इसलिए हम जो सूर्य की रोशनी देखते हैं वह आठ मिनट पहले की होती है। जैसे हबल टेलीस्कोप द्वारा लिया गया ब्रह्मांड के उस आश्चर्यजनक छवियों को जो आप लोग देखते हो वह लगभग तेरह बिलियन साल पुराना होता है। और आप लोगों को इन सब चीजों के बारे में जानने में दिलचस्पी है तो हमसे जुड़े जरूर। क्या आपको पता है कि ब्लैक होल्स क्या होते हैं और उनके अंदर क्या होता है? ब्लैक होल एक ऐसी कॉस्मिक ऑब्जेक्ट है जो बहुत ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स वाली होती है। जब एक मैसिव स्टार अपने न्यूक्लियर फ्यूल को खत्म कर लेती है तो उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी ज्यादा हो जाती है कि वह अपने आप को कॉलैप्स कर लेती है। जब यह कॉलैप्स होती है तो ब्लैक होल बन जाता है। ब्लैक होल के अंदर क्या होता है वो तो एक मिस्ट्री है, लेकिन साइंटिस्ट्स के अनुसार ब्लैक होल के अंदर एक चक्रव्यूह होता है जिसे हम इवेंट होराइजन कहते हैं। यह एक इमेजिनरी सीमा होती है जहां से कुछ भी बाहर नहीं निकल सकता। इवेंट होराइजन के अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स इतनी ज्यादा होती है कि कोई भी चीज वहां से बाहर नहीं निकल सकती। ब्लैक होल के अंदर समय भी एक अजीब तरीके से व्यवहार करता है। वहां टाइम भी स्लो हो जाता है और ग्रेविटी इतनी ज्यादा होती है कि वह स्पेस टाइम को कर्व कर देती है। ब्लैक होल के बारे में यह था एक छोटी सी वीडियो। अगर और वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करें और फॉलो करना ना भूलें।
Copy loud clear, T R T.
एक एस्टेरॉयड जो पृथ्वी पर मौजूद हर इंसान को बिलियनियर बना सकता है, जिसका नाम है सिक्सटीन साइकी। ये एस्टेरॉयड आयरन, निकल और गोल्ड का बना हुआ है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इसकी कीमत करीब दस हजार क्वाड्रिलियन है, जो कि हमारी ग्लोबल इकोनॉमी का लगभग एक लाख गुना है। और अगर इसे समान तरीके से सभी में बांटा जाए तो पृथ्वी पर मौजूद हर एक इंसान के हिस्से में करीब एक बिलियन डॉलर्स आएंगे। हालांकि यह एस्टेरॉयड अभी मार्स और जुपिटर के बीच एस्टेरॉयड बेल्ट में है, लेकिन जल्द ही नासा इस पर एक सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है, जिससे हमें इसके बारे में और अधिक जानने को मिलेगा। और ऐसे ही साइंस से जुड़ी बातें जानने के लिए हमें फॉलो जरूर करें। आप सभी ने मल्टीवर्स के बारे में जरूर सुना होगा। मल्टीवर्स एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें एक ही समय में कई ब्रह्मांड या दुनिया मौजूद होती है। यह विचार हमारे पुराने ग्रंथों में भी प्रूवन है। हिंदू धर्म में ऐसा कहा जाता है कि भगवान ने कई ब्रह्मांड बनाए हैं और उन्हें अलग अलग अवस्थाओं, मेरा मतलब है कि अलग अलग स्टेट में रखा है। जब हम भागवत गीता या उपनिषदों की बात करते हैं तो हमें मल्टीवर्स के बारे में बहुत सी जानकारी मिलती है। इन ग्रंथों में लिखा है कि भगवान कई अवतार लेकर अलग अलग ब्रह्मांडों की समस्याओं का समाधान करते हैं। हिंदू धर्म में प्रमुख देवी देवताओं की भी कई अवतार और रूप होते हैं। इससे हम समझ सकते हैं कि मल्टीवर्स आइडिया हिंदू दार्शनिक विचारों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हिंदू धर्म के शास्त्रों में ब्रह्मांड के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि विष्णु पुराण में बताया गया है कि विष्णु भगवान के चार हाथ होते हैं, जिसके हर हाथ से अलग अलग ब्रह्मांड का संचालन होता है। इससे हम समझ सकते हैं कि कितने सारे ब्रह्मांड मौजूद हैं। इसके अलावा गरुड़ पुराण में भी मल्टीवर्स का वर्णन किया गया है। इसमें बताया गया है कि पाताल लोक और स्वर्गलोक जैसे अलग अलग लोक होते हैं, जहां भगवान और देवी देवता रहते हैं। ये शास्त्रों में लिखी गई अवधारणाएं हमें मल्टीवर्स के बारे में समझा सकती है। तो यह था हमारा मल्टीवर्स और हिंदू धर्म के संबंध में छोटा सा वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको और भी इस तरह के वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब। स्टीफन हॉकिंग ने ऐसा क्यों कहा कि हमें कभी बाहरी जीवन से संपर्क नहीं करना चाहिए? स्टीफन हॉकिंग हमेशा से कहते थे कि हमें आने वाले दस हजार सालों में किसी भी बाहरी जीवन से संपर्क नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम इंसान अभी भी विज्ञान और तकनीक के रूप में एकमात्र बच्चे के समान हैं। आपको लगेगा कि हम इंसान विज्ञान और तकनीक में बहुत आगे हैं, क्योंकि हमने अंतरिक्ष को दो तीन बार घूमकर आ गए हैं, मगर अभी भी हम इंसान की इतनी औकात नहीं है कि हम एक दूसरे ग्रह में जाकर बस सके। इसलिए हम अंतरिक्ष से आए किसी भी सिग्नल का जवाब नहीं देते।
अगर हमने सिग्नल भेज दिया हो और किसी गलत सभ्यता के हाथों में वो सिग्नल लग जाए तो वो हमें एक ही बात कहेंगे।
ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬੱਗੇ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ।
रिसेंटली viral हुए इस वीडियो में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने इंसान के फ्यूचर इवोल्यूशन के टाइम लैप्स को प्रेडिक्ट किया है, जहां इस इवोल्यूशन को ए आई ने बखूबी ढंग से दिखाया है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं तो ए आई ने आज के मॉडर्न इंसान के फैशन और लाइफस्टाइल को दिखाया है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज तो तब होती है जब इंसान पूरी तरह से एक ह्यूमनॉइड में बदल जाता है, जिसका मतलब हम पूरी तरह से एक सिमुलेशन में बदल चुके होंगे। आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही साइंस से जुड़ी बातें जान। क्या आप लोगों ने आसमान में जाती हुई इस तारों की रेल को देखा है, जो कि बिल्कुल एक सीधी लाइन में चलती हुई दिखाई देती है? जब कुछ लोगों ने इसको देखा तो वे हैरान रह गए। किसी ने इसको एलियन बताया तो किसी ने यू एफ ओ। दरअसल यह कोई तारों की रेल और एलियन नहीं है, बल्कि ये है स्टारलिंक सैटेलाइट, जिसको एलोन मस्क की कंपनी ने लॉन्च किया है। इसके जरिए दुनिया का सबसे सस्ता हाई स्पीड इंटरनेट देने का एलोन मस्क का प्लान है। हालांकि इसकी अभी टेस्टिंग चल रही है और जब ये सैटेलाइट एक लाइन में सीधी चलती है तो हमें ये तारों की रेल जैसी दिखाई देती है। और ऐसे ही साइंस से जुड़ी बातें जानने के लिए एस्ट्रोफैक्ट से जरूर जुड़े। क्या आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी गोल लेकिन जमीन समतल क्यों है? चलिए जानते हैं। अगर आप इसे साइंटिफिक तरीके से देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि इंसान पृथ्वी पर एक चींटी के बराबर भी नहीं है। इंसानों की तुलना में पृथ्वी कई अरबों खरबों गुना बड़ा है। दरअसल आप जब भी किसी ऊंचाई वाले स्थान से अपने चारों तरफ देखते हो तो आपको आसमान नीचे की ओर धरती को टच करते हुए नजर आएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर पांच किलोमीटर के बाद हमारी पृथ्वी का सरफेस कर्व हो जाता है और इसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। और जब आप space से पृथ्वी को देखते हो तो पृथ्वी कुछ ऐसी दिखाई देती है। और पृथ्वी पर हमें जमीन समतल इसलिए लगती है क्योंकि हम पृथ्वी की तुलना में एक रेत के कण के बराबर है। और अगर आपको ऐसी चीजों के बारे में जानने में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए। क्या आपने कभी सोचा है इस ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज कितनी तेज हो सकती है? तो आज हम आपको इस ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज सुनाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले दुनिया पर आज तक की सबसे तेज आवाज का रिकॉर्ड एक ज्वालामुखी के विस्फोट का है, जो कि सत्ताईस अगस्त अठारह सौ तिरासी को इंडोनेशिया के क्राकाटोआ आइलैंड पर हुआ था। इसकी आवाज लगभग पांच हजार किलोमीटर दूर से सुनी जा सकती थी। तो आइए पहले इसकी आवाज सुनते हैं। और जो ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज है वह है दो ब्लैक होल्स के टकराने की, या आप कह सकते हैं जुड़ जाने की। लेकिन शायद आप जानते होंगे space में आवाज सुनाई नहीं देती। तो जो आप सुनने वाले हैं उसे वैज्ञानिकों ने गुरुत्वाकर्षण तरंगों को साउंड में कन्वर्ट किया है। और ये जिन ब्लैक होल्स का आवाज है वो सूरज से तीस गुना ज्यादा बड़े थे। और जब ये हुआ तो जितने भी सितारे ध्यान देने योग्य ब्रह्मांड में है उससे पचास गुना ज्यादा ऊर्जा उत्पन्न हुआ था। आइए आपको इसकी भी आवाज सुनाते हैं।
क्या होगा अगर कोई इंसान space से ही जंप लगा दे? ऐसा ही किया था Austrian sky diver Felix Baumgartner ने। इन्होंने चौदह अक्टूबर दो हज़ार बारह को वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए space से जंप लगाया। इसके बाद फेलिक्स तेरह सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ ली, यानी कि उस वक्त फेलिक्स ने स्पीड ऑफ साउंड को भी पीछा छोड़ दिया था। हवा में गुलाटियां खाते हुए फेलिक्स बिना किसी नुकसान के earth ऑफ स्फीयर में एंटर हो गए थे। उसे space से जमीन तक आने में लगभग चार मिनट पांच सेकंड का वक्त लगा। क्या आपको पता है, जिस मिल्की वे गैलेक्सी की फोटो हम बचपन से देखते आ रहे हैं, असल में वो मिल्की वे गैलेक्सी का असली फोटो है ही नहीं? हाँ, ये सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है, मगर यह सच है। दरअसल मिल्की वे गैलेक्सी की फोटो को हमारे सोलर सिस्टम के स्टार, planet, नेब्यूला और पड़ोसी गैलेक्सी को स्टडी करके बनाया गया है। अभी तक आपने मिल्की वे गैलेक्सी यानी हमारी आकाश गंगा का जो भी फोटो देखा है वो सब प्रिडिक्टेबल है, यानी हम गलत भी हो सकते हैं। सच तो ये है कि हम मिल्की वे गैलेक्सी की फोटो कभी ले ही नहीं सकते, क्योंकि हम खुद इस गैलेक्सी के अंदर हैं। इसका फोटो खींचने के लिए हमें खुद मिल्की वे गैलेक्सी के बाहर जाना होगा, जो कि फिलहाल संभव नहीं है। अगर हम लाइट की स्पीड से भी ट्रैवल करें तब भी हमें मिल्की वे गैलेक्सी से बाहर निकलने में करीब दो लाख साल लग जाएंगे। अब तो आपको पता चल गया होगा कि मिल्की वे गैलेक्सी कितना बड़ा है। ऐसे ही वीडियो के लिए साइंसपीडिया को फॉलो करें।